आखिर कब जागेंगे बहुजन दलितों के अपमान का जिम्मेदार कौन दलित या सवन कौन है ज्यादा दोसी मंदर में गुसने से दलित दमपती को पुजारी ने रोका राइस्तान के जालोर की है ये घड़ना यूँ तो समय समय पर उन दलितों को खुराग पानी मिलती रहती है और मिलनी भी चाहिए जो खाते तो खसम का है और गीत पीर का गाते हैं अर्तात सीधे सब्दों मैं कहूं तो जो भी कुछ ठीक ठाक समय पर खाने पीने ओडने पहनने सिच्चा स्वास्त और नौकरी रोजगार में पिछले कुछ बरसों से दलितों ने जो प्रितनित उप्राप्त किया है वो भारत के सम्मिदान और बाबा साब के संग्रसों का ह पर नाम हैं फिर भी ये एहसान फ्रामोस कौम बाबा साब द्वारा किये गए एहसानों को बलाकर जब भी कोई नई उपलब्दी हांसिल करते हैं नौकरी पाते हैं या कोई खुशी इजहार करने का मौका आता है तब तब ये दलित बाबा साब के उन सभी संग्रसों को दूर रखा कैसे हम दलितों को सिच्चा से दूर रखा कैसे हम पानी की एक एक बून्द को तरस्ते थे कैसे हमारे बच्चे जातवाद के कारण इलाज के अवाम में तडब तडब कर मर जाते थे कैसे हमारी बहु बेटियों की डोलियों को जबरदस्ती उठा लिया ले जाता ऐसी ही तमाम हजारों बातों को भूल कर ये दलित नौकरी लगने पर, साधी होने पर, बच्चा पैदा होने पर, घर बनवाने पर, धन्यवाद करने मंदिर और पंडे पजारियों के यहां पहुँच जाते हैं वो यह सब इतनी आसानी से कैसे बूल जाते हैं कि देश आजाध होने, बारती समिदान लागू होने और बावा साब के संग्रसों से पहले भी यह मंदिर भी यहीं थे, यह भगवाल भी ठीक यहीं थे, जहां अब यह मंदिरों में ढूरते हैं और यह पुजारी भी यहीं थे पिर तब क्यों हम दलतों को इन भगवान, मन्निल और कथिद उची जातवालों ने सिच्छा से दूर रखा पिर क्यों हम पानी की एक-एक बूंद को तरसे थे पिर क्यों हमारे बच्चे जातवाद के कारण इलाज के अबाम में तडप-तडप कर मर जाते थे क्यों हमारी बहु बेटियों की इज़त को उचाला जाता था ऐसे बगत और हालातों पर ये भगवन क्या कर रहे होते थे ये बात आज मैंने इसलिए की है क्योंकि ऐसा ही एक मामला राइस्तान के जालोर से सामने आया है इस गटना का सोसल मीडिया पर एक बीडियो भी तेजी से बाइरल हो रहा है जिसमें एक दमपती मंदर में घुसने का प्रियास कर रहा है और मंदर का पुजारी दमपती को गड़ियाते हुए नजर आ रहा है पहले आप ये बीडियो देखिए पुजारी आप देखिए बीडियो में पुजारी कह रहा है कि पूजा मैं करूँगा और आप यहीं खड़े रहेंगे यह गटना राज्तान के जाल और जले की है जिसमें दलित समदाय के एक नव विवाहित जोडे को मंदर में प्रवेश से ना सिर्फ रोका गया बलक उन्हें अपमानित भी किया गया हालां कि पीडित पच की सिकायत के बाद अब पुलिस ने मामला दज कर लिया है और जांच भी सुरू कर दी है बताया जा रहा है कि आहोर तैसील के साडन गाम से उंकाराम राठोर की बारात नीलकंट गाम के हुकम राम मैगवाल के घर आई थी जहां उंकाराम की सादी संतु के साथ हुई सादी के बाद नारियल चड़ाने मंदर गया था नव विभावित जोडा जानकारी के मताबिक जालोर जिले के बादरा जुन थाना छेतर के नीलकंट गाम में 21 अप्रेल को ही सादी के बाद अगले दिन एक नव विभावित जोडा नारियल चड़ाने के लिए गाम के नीलकंट महादे मंदर गया था नव विभावित जोडे के साथ उनके कुछ रिस्तेदार भी साथ गए थे बताया गया है कि जब नव विभावित जोडा मंदर पहुँचा तो मंदर के पुजारी ने उन्हें मंदर से बाहर रोक दिया और दूर से ही नारियल चड़ाने को कहा अब इन दलतों को कौन समझाए कि मंदरों में सिवा घंटा के कुछ भी नहीं रखा क्योंकि अगर मंदर में बेटे भगवान में थोड़ी सी भी सकती होती तो वो भगवान तुरंत पुजारी को भस्म करके अपने भगतों को मंदर जरूर बलाता लेकिन है सातियों ऐसा भी हो सकता है और दूसरी बात मैं भगवान पर भी यह आरोप लगाओं कि भगवान में सकती नहीं होती है तो सायद भावनाओं की खिलवार का हवाला दे कर कहीं मुझे भी जेल मेंन डाल दिया जाए इसलिए मैं इस बयान को बापस लेता हूँ कि भगवान में सकती नहीं होती है बलक मैं तो यह कहूँगा कि भगवान में सकती है लेकिन वो भगवान भी दलतों का हित नहीं चाहते हैं साइद इसलिए बगवान अपनी सक्टी का प्रयोग करके दलित भक्तों को अपने मंदर में नहीं बुलाते हैं वैसे एक बात साप है मैं भी दलित हूँ मेरी भी साधी हुई है मैं कभी मंदर नहीं गया साधी पर भी नहीं इतना ही नहीं अगर मुझे कोई एक बार अपने घर से भगा दे, कसम खा कर कहता हूँ, मैं जिन्दगी भर उसके घर जाने की बात तो छोड़ो, मैं जिन्दगी भर मैं उसके घर की तरफ पैर रखकर भी नहीं सोंगा, और नहीं सोता हूँ, जिसने मुझे घर से भगाया हो, सातियों इतना नहीं नहीं पेर रखकर सोना तो बहुत दूर की बात है मैं तो उस तरप कभी मूत्ता भी नहीं हूँ खेर आपकी जिंदगी है आप अपनी जिंदगी कैसे जीते हैं ये तो आप पर निर्वर करता है मैं तो अपनी बता रहाता जनित आवाज के लिए मैं ब्रजमोहन वीरो दिली